यह कहानी है दो लकड़हारों की, जो जंगल में जाकर लकड़ी काटते थे। दोनों की आयु और डीन डॉल बराबर थे तथा शारीरिक शक्ति भी समान। इसके बावजूद एक की कमाई हमेशा दूसरे से दुगनी थी। एक दिन कम भुगतान पाने वाले लकड़हारे ने दूसरे से पूछा, भैया, हम दोनों यहाँ बहुत समय से काम कर रहे हैं। हम दोनों एक ही कद काठी के हैं, फिर भी तुम रोज मुझसे ज्यादा लकड़ी काट लाते हो। यदि बता सको तो मुझे भी बताओ कि निर्धारित समय में अधिक लकड़ी कैसे काटी जा सकती है। इस पर दूसरा बोला, बात सिर्फ यह है कि मैं लकड़ी काटते समय एक निश्चित अंतराल के बाद अपनी कुल्हाड़ी की धार को तेज कर लेता हूं, जबकि तुम कई कई दिनों तक इस बात पर ध्यान ही नहीं देते। तुम भी ऐसा करना शुरू कर दो और फिर देखो कि तुम्हें भी अधिक पारिश्रमिक कैसे नहीं मिलता। इसे कहते हैं स्मार्ट वर्किंग। ज्ञान के क्षेत्र में अपनी कुल्हाड़ी की धार को तेज करना और भी जरूरी है, और इससे हमारा मतलब है दिमागी कुशलता। अब आप जान गए होंगे कि आप यहां क्यों आमंत्रित किए गए हैं। इसलिए ताकि आप अपना अध्यापन ज्यादा बेहतर और कुशल तरीके से कर सकें। किसी भी अन्य पेशे या व्यवसाय से अधिक एक शिक्षक के रूप में आप बच्चों और भावी नागरिकों को प्रभावित करते हैं तथा उनके भविष्य को आकार देकर उनकी सफलता में सबसे महत्वपूर्ण बुनियादी भूमिका अदा करते हैं। अपने Learning Outcomes कार्यक्रम के उद्देश्य को हम पहले ही स्पष्ट कर चुके हैं। शिक्षा के क्षेत्र में हर इंसान, नर हो या नारी, शिक्षक भी है और शिक्षार्थी या विद्यार्थी भी। प्राचीन चीनी प्रतीक यिन यांग इसका सबसे अच्छा प्रतिनिधित्व करता है। अध्यापन और अध्ययन एक दूसरे के प्रतिबिंब हैं। वे परस्पर निर्भर या अन्योन्य आश्रित हैं। एक दूसरे के बिना नहीं हो सकता और दोनों एक दूसरे के लिए हैं, क्योंकि वे एक दूसरे को परिपूर्ण करते हैं।
अध्यापक बनने के लिए आपको पहले अध्ययन करना पड़ा था, इस बात से तो आप सहमत होंगे। लेकिन ज्यादा अच्छा अध्ययन करने के लिए अध्यापन, शायद यह बात आपको हजम ना हो। अतीत में झांक के देखें तो प्रतीत होगा कि जब आपने कोई भी विषय किसी को भी सिखाया तो उसके बाद आपको पता चलता है कि आप उसी विषय को किस प्रकार और बेहतर सिखा सकते थे। मात्र पढ़ाने से आपकी दिमागी कुल्हाड़ी की धार तेज हो जाती है। So teaching is the best way of learning. इस प्रकार का स्वयं मूल्यांकन समय के साथ साथ आपको एक ज्यादा प्रवीण अध्यापक बनाता है। हां, मगर तभी जब आपने अपने आंतरिक मार्गदर्शन पर ध्यान दिया होगा और अपनी निपुणता को विकसित करने के लिए श्रम भी। विलियम ग्लासर ने एक प्रमुख सर्वेक्षण द्वारा यह स्पष्ट किया था कि हम ज्ञान और जानकारी किन तरीकों के माध्यम से संजोते हैं। यह ग्राफ उनके निष्कर्षों का सार प्रस्तुत करता है। हम सीखते हैं अपनी बुनियादी पांच इंद्रियों का उपयोग करके, यानी देखना, सुनना, स्पर्श, बात करना और सूंघना। हमारा 10% लर्निंग पढ़ने से होता है, 20% सुनने या श्रवण से तथा 30% देखने या दृष्टि द्वारा। हमारी प्रज्ञता लगभग आधे के करीब यानी 50% दोनों देखने और सुनने से होती है, जब इन दोनों इंद्रियों का गठबंधन और सामंजस्य हो। इसी कारणवश आप कक्षा में ब्लैक बोर्ड, चार्ट या पाठ्य पुस्तक यानी विजुअल के साथ साथ अपनी आवाज दोनों का उपयोग करते हैं। तो यह तो हो गई परंपरागत या कन्वेंशनल शिक्षा। और अब विलियम ग्लासर के सर्वेक्षण में से थोड़े और रुचिजनक निष्कर्ष। 70% लर्निंग या पूर्ण ज्ञान की दो तिहाई तब होती है जब हम औरों से चर्चा, वाद विवाद, बहस इत्यादि करते हैं। अगर पांडित्य की क्रिया में हमें व्यक्तिगत अनुभव हो तो हमारी जानकारी बढ़कर 80% होती है। तभी कई विषयों में प्रैक्टिकल्स या प्रत्यक्ष कार्य शामिल होता है।
लेकिन सबसे ज्यादा 95% करीब करीब पूरी तरह लर्निंग होती है जब हम उस विषय को औरों को सिखाते हैं, क्योंकि सीखने से पहले आपको खुद सीखना पड़ता है। और कुछ इस तरह कि अपने सब्जेक्ट में कहीं किसी के सामने आपकी अज्ञानता या ज्ञान की कमी प्रकट ना हो जाए। ज्ञान आखिर है क्या? ज्ञान तथ्यों, सूचना और अनुभव या शिक्षा के माध्यम से एक व्यक्ति द्वारा संग्रहित या अधिग्रहित कौशल है एक विषय के सैद्धांतिक तौर या व्यवहारिक समझ पर। हम सभी कुछ ना कुछ जानते हैं। उदाहरण के लिए जो भी विषय आप पढ़ाते हैं, शायद सालों से उसमें आप इतने सुप्रवीण हो चुके होंगे कि मान लीजिए कि आपको गहरी नींद से उठाया जाए और अपने विषय को सिखाने के लिए कहा जाए तो आपको ना कोई परेशानी होगी ना कोई दिक्कत, क्योंकि आप अपने विषय को अच्छी तरह जानते हैं, कम से कम सिलेबस या पाठ्यक्रम के मुताबिक। यह ग्राफिक प्रतिनिधित्व करता है उस जानकारी और ज्ञान का जो आपको पहले से ही पता है और जिसका आप सालों से पढ़ पढ़कर और पढ़ा पढ़ा कर अभ्यास करते आए हैं। पर क्या आप केवल इसी ज्ञान तक सीमित रहना चाहेंगे? हमारा निजी विकास और उत्क्रांति इसी बात पर निर्भर है कि हम लगातार सीखते रहें और इसकी कोई भी सीमा नहीं होती। और जब हम ऐसा करते हैं तो हमारे ज्ञान और अनुभव की दुनिया मानो अपार दौलत के दरवाजे खुल जाते हैं, जो इस ग्राफिक में रंग बिरंगे हीरे जवाहरात द्वारा दर्शाया गया है। आपने कहानी सुनी होगी मेंढक की, जो कुएं में था और फिर सागर का एक मेंढक आ गया। उस कुएं के मेंढक ने स्वाभाविक पूछा, कहां से आते हो मित्र? सागर से आता हूं, उसने कहा। सागर कितना बड़ा है? सागर के मेंढक ने चारों तरफ देखा, कैसे बताए, क्योंकि यह कुएं का मेंढक कुएं में ही पैदा हुआ, कुएं में ही बड़ा हुआ। सागर के मेंढक ने कहा, जरा मुश्किल पड़ेगा समझाना, आप यहीं कुएं में ही रहे हैं सदा? कुएं के मेंढक ने कहा, सदा से रहा हूं, इससे तो छोटा ही होगा सागर। सागर के मेंढक ने कहा, नहीं। तो कुएं के मेंढक ने एक तिहाई कुएं में छलांग लगाई, इतना बड़ा?
हंसने लगा सागर का मेंढक। उसने कहा कि नहीं, मुश्किल है बताना। कुएं के मेंढक ने दो तिहाई कुएं में छलांग लगा दी। इतना बड़ा? उसने कहा कि नहीं, इतने से काम न चलेगा। कुएं के मेंढक ने पूरे कुएं में छलांग लगा दी। लेकिन सागर के मेंढक ने कहा कि नहीं, इससे भी बहुत बड़ा, इस कुएं से हम पैमाना नहीं बना सकेंगे। हम इसके आधार पर इसके मापदंड से नाप ना सकेंगे। तो फिर कुएं के मेंढक ने कहा, निकल झूठे बाहर, इस कुएं से बड़ा कोई सागर ना कभी हुआ है ना हो सकता है। परिचित क्षेत्र में हम सबको बहुत आराम मिलता है और हमारा उसमें से निकलने की इच्छा ही नहीं होती। लेकिन जब तक हम परिचित से अपरिचित की ओर नहीं बढ़ेंगे, हमारा निजी विकास और उत्क्रांति नहीं हो सकती। भूतकाल में जाकर स्मरण करें कि आपने जब वो विषय सीखा होगा जो आप आज पढ़ाते हैं, यानी अज्ञान से ज्ञान की ओर रुख किया होगा, तब काफी मानसिक कष्ट हुआ होगा और आपको काफी परिश्रम भी करना पड़ा होगा। जीवन की उपलब्धियों में से सबसे बड़ी मानी गई है जब एक बच्चा अपने पैरों पे खड़ा होता है, मानो उसका संसार बदल जाता है। उसके बाद तो बच्चा कई बार गिरता भी है, चोट लगने पे रोता भी है, क्योंकि उसमें खड़े होने की लालसा जागृत हो जाती है। आपको तो उन पलों की याद भी ना होगी, लेकिन अपने बच्चों के उस पल को आपने जरूर फोटो या वीडियो द्वारा यादगार बनाया होगा। अब वो पल याद कीजिए, और ये भी जीवन की सर्वश्रेष्ठ उपलब्धि मानी गई है, जब आपने पहली बार दो पहियों की साइकिल खुद चलाई होगी और अचानक वो आहा भावना महसूस करी होगी। हाँ, उससे पहले आप कई बार गिरे भी होंगे और चोट भी लगी होगी। इधर भी एक नया संसार आपके सामने प्रकट हो जाता है जब साइकिल का एक पेडल मात्र पैदल चलने से कई गुना तीव्र गति प्रदान करता है। तो यह है अज्ञात के रहस्य और चमत्कार, और इसमें प्रवेश करने के लिए हमें विफलताओं का भी सामना करना पड़ेगा। यह आसान नहीं है, गलतियां तो होंगी ही, हमें गिरना स्वीकार करना होगा, हमें विफलताओं को स्वीकार करना होगा। बस ध्यान रखिए कि वही गलती दोबारा ना करें, एक नई गलती करें।
सीखने के लिए इस अज्ञात संसार की अपार संपत्ति प्राप्त करने के लिए ये ही मर्म और कुंजी है। अगर आप सीखने के लिए तैयार नहीं हैं तो कोई आपकी मदद नहीं कर सकता। अगर आप सीखने के लिए दृढ़ संकल्पित हैं तो कोई आपको रोक नहीं सकता। जब आपको ज्ञान प्राप्ति प्रिय लगने लगती है तो आपको अचरज होता है कि किसी भी क्षेत्र में ज्ञान की तो कोई सीमा ही नहीं है। ज्ञान असीम है। जितना अधिक हम जानते हैं, उतना अधिक एहसास होता है कि हम कितना कम जानते हैं, क्योंकि अभी तो उसी क्षेत्र में बहुत कुछ जानना बाकी है। हर क्षेत्र में ज्ञान के क्षितिज का आगे विस्तार होता ही रहता है। फिर ज्ञान की परम या अंतिम सीमा क्या है? क्या वह केवल गणित, भाषा, विज्ञान, दर्शन इत्यादि तक सीमित है? जी नहीं। प्राचीन सभ्यता और सार्वभौमिक निष्कर्ष पर यह माना गया है कि खुद को जानना ही परम ज्ञान है। नो योरसेल्फ चीन ले लीजिए, या फिर मिस्र, इजिप्ट, या यूनान, ग्रीस, या हमारा भारतवर्ष। अब प्रश्न उठता है कि हमारी इस सांसारिक रचना में सबसे बड़ा अज्ञात क्या है? थोड़ा सोचिए, दिमाग को दौड़ाएँ। इसके लिए आपको 15 सेकंड का मौन दिया जाता है। आप सबने अवश्य सोचा होगा। अब उत्तर के लिए तैयार रहें। सबसे बड़ा अज्ञात है एक साधारण बीज। सब कुछ एक साधारण बीज से शुरू होता है। यह सृष्टि की शुरुआत और अंत है। और आध्यात्मिकता की बात करें तो धर्म कोई भी हो, हम सब किसी न किसी मूल मंत्र या बीज मंत्र को मान्य करते हैं। बीज की थोड़ी जटिलताओं को समझते हैं और हम वनस्पति विज्ञान की बात नहीं कर रहे हैं। उदाहरण के लिए इन बीजों को देखिए और पहचानिए। ये किस फल, फूल या सब्जी के बीज हैं? पहचाना? नहीं? चलिए अटकल के लिए कुछ सुराग देते हैं। क्या यह बादाम है या फिर चीकू के बीज? चलिए बता ही देते हैं। ये सेब या सफलचंद या एप्पल के बीज हैं।
अब बताएँ कि इस एप्पल में कितने बीज हैं? नहीं मालूम? अनुमान लगाने की कोशिश कीजिए। दो, पाँच, आठ, दस या बारह या कोई भी अनुमान ठीक है। तो निर्णायक विधि एक चाकू लेकर एप्पल को काटते हैं और बीजों की वास्तविक संख्या की गणना कर लेते हैं। थोड़ा टेल में ट्विस्ट लाने के लिए हमने एप्पल ही क्यों चुना? कई कारण हैं और उनमें से कुछ इस प्रकार। एप्पल मानव जाति के विकास के लिए विशेष रूप से जिम्मेदार है, एडम और ईव के साथ। दूसरा, अंग्रेजी वर्ण कर्म सीखते समय हम ए फॉर एप्पल के साथ ही अपनी शिक्षा शुरू करते हैं। तीसरा, गुरुत्वाकर्षण या ग्रेविटी शायद पहले अस्तित्व में नहीं था। इसके सिद्धांत तो न्यूटन को प्रबुद्ध करने के लिए एप्पल को उनके सर पे गिरना पड़ा था। चौथा, सबसे अद्भुत नवाचारों के लिए जिम्मेदार स्टीव जॉब्स ने भी एप्पल का ही सहारा लिया। पाँच, एप्पल ही एक ऐसा फल है जिसके आगे प्रीफिक्स उपसर्ग या पोस्टफिक्स अनुलग्न लगाने से दो नए फल पैदा हो जाते हैं, कस्टर्ड एप्पल और पाइन एप्पल। हो गए काफी कारण। तो अभी तक हमने जाना कि हमारी इस सांसारिक रचना में सबसे बड़ा अज्ञात है बीज। हमने कुछ बीजों को देखकर पहचानने की नाकाम कोशिश की, जो उदाहरण के लिए एप्पल के बीज थे, और हमने बीजों की वास्तविक संख्या की गणना करने की एक निर्णायक विधि भी समझ ली, और यह सब निश्चितता के क्षेत्र में किया गया। अब आपसे एक बहुत ही कठिन सवाल पूछते हैं। इस एप्पल के एक बीज से आखिरकार कितने एप्पल होंगे, या इस एप्पल का एक बीज कितने एप्पल की उत्पत्ति के लिए जिम्मेदार होगा? ध्यान रहे, इस अनुमान में इस एप्पल का एक बीज एक पूर्ण एप्पल पेड़ को जन्म देगा। उस पेड़ पे कितने एप्पल होंगे निर्धारित करना असंभव है। फिर उसी पेड़ के सब एप्पल में बीज होंगे, जिनमें से हर एक नहीं तो ज्यादातर बीज फिर एप्पल वृक्षों को जन्म देकर यह श्रृंखला पीढ़ी दर पीढ़ी चलाते रहेंगे। विचार करें, बुद्ध का प्रथम और अंतिम संदेश तो यही है कि अपो दीपो भव, स्वयं के दीपक स्वयं ही बनो। Be a light unto yourself.
खुद की चेतना से खुद को रोशनी से अनुग्रहित करो। जब हम खुद के दीपक बन जाएंगे तो सारा सम्यक मार्ग प्रकाशित हो जाएगा। हम पूरी कोशिश करेंगे कि Learning Outcomes के दौरान हम ज्यादा से ज्यादा फोकस इसी पे रखेंगे कि आप भी इसी संदेश को स्वीकारें और अपनी शिक्षा शैली में अवशोषित करें। इस सत्र की समीक्षा यही है कि if they do not learn the way we teach, let us teach the way they learn. यानी अगर हमारे सिखाने के तरीके से वो नहीं सीखते तो हमें उनके सीखने के तरीके सीखने होंगे। धन्यवाद।